ब्यार में मौसम की मिजाज गी ब्यार में एक बार फिर से अगले दो दिनों के लिए मौनसून जख्रिये हुआ है बारश को लेकर कई जिलों में येलो अलर्ट जारी कर दी गई है मौसम विभाक का कहना है कि अगले 48 घंटों में ब्यार में अच्छी बारश होगी समस्तिपुर, गया, नवादा, लखे सराय, पटना और अंगाबाद सहित कई जिलों में अच्छी बारिश की संभावना है मौसम के मिजाज को लेकर अदिक जानकारी दे रहे हैं निउजीटीन संभाद दाता शैलींद्र कुमार बिहार में अगले दो दिनों के लिए मौनसुन सक्रिय हुआ है पटना समेथ बिहार के कई जिलों में बारिश की संभावना जताई गई है कुछ जिलों में अलर्ट विजारी किया गया है राजधानी पटना के हम तस्वीर दिखा रहे हैं जहां सुबह से ही रुक रुक कर लगातार हलकी बारिश हो रही है और सबसे बड़ी बात है कि जिस तरीके से पिछले दो दिनों से गर्मी थी कहिन कहिन लोगों को राहत जरूर मिली है यदि हम बात कर लें उन जिलों की जहां बारिश होने वाली है तो नालंदा, नवादा, लखी सराय, पटना, और अंगाबाद गया इन जिलों में बारिश की समभवना जताई गई है साथी साथ सहाबाद का जो इलाका है आरा और अंगाबाद बकसर के कहले तो इन जिलों के लिए एलो एलर्ट भी मौसम भाग ने जारी किया है और जिस तरीके से बिहार में मौनसुन के सिती रही अभी तक बारिश होने के बापजूद कई जिलों में आस्तन काफी कम बारिश हुई है और खास करके दिहम उत्तर बिहार की बात कर ले तो उत्तर बिहार के कई जिलों में 30 से 50 फिजदी के बीच कम बारिश अभी तक देखी गई है और अभी जो फिलाल जो बारिस हो रही है इस बारिस से पतना के लोगों ने रहत की सांस लिये सुबह एजार बजे से ही लगातार हलकी रुक-ровिकर बारिस हो रही है करफान अमीद के साथ शालंध बचिटीन पतना और फिलाल इस बुलेचर अभी के लिए बस अतना ही एक नजर स्वक के हेड्लाइन्स पर